Hello everyone, I am Jyoti Jha. आज मैं आपको पढ़ाने जा रही हूँ क्लास थर्ड की Hindi book chapter number seven tiptipwa. तो आप इस कहानी को ध्यान से सुने। एक थी बुढ़िया, उसका एक पोता था। पोता रोज़ रात में सोने से पहले दादी से कहानी सुनता। दादी रोज़ उसे तरह तरह की कहानियाँ सुनाती। एक दिन मूसलाधार बारिश हुई। मीन्स मूसलाधार मीन्स बहुत ज़ोर ज़ोर की बारिश हुई। ऐसी बारिश पहले कभी नहीं हुई थी। सारा गांव बारिश से परेशान था। बुढ़िया की झोपड़ी में पानी जगह जगह से टपक रहा था। टिप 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 टिप। इस बात से बेखबर पोता दादी की गोद में लेटा कहानी सुनने के लिए मचल रहा था। बुढ़िया खींच कर बोली, अरे बचवा, का कहानी सुनाए, ई टिपटिपवा से जान बचे तब ना। पोता उठकर बैठ गया। उसने पूछा, दादी ये टिपटिपवा कौन है? टिपटिपवा क्या शेर बाघ से भी बड़ा होता है? दादी छत से टपकते हुए पानी की तरफ देखकर बोली, हाँ बचवा, ना शेरवा के डर ना बघवा के डर, डर तो डर टिपटिपवा के डर। संयोग संयोग से मुसीबत का मारा एक बाघ बारिश से बचने के लिए झोपड़ी के पीछे बैठा था। बेचारा बाघ बारिश से घबराया हुआ था। बुढ़िया की बात सुनते ही वह और डर गया। अब यह टिपटिपवा कौन सी बला है? जरूर यह कोई बड़ा जानवर है, तभी तो बुढ़िया शेर बाघ से ज़्यादा टिपटिपवा से डरती है। इससे पहले कि बाहर आकर वह मुझ पर हमला करे, मुझे ही यहाँ से भाग जाना चाहिए। बाघ ने ऐसा सोचा और झटपट वहाँ से दुम दबाकर भाग गया। उसी गांव में एक धोबी रहता था। वह भी बारिश से परेशान था। आज सुबह से उसका गधा गायब था। सारा दिन वह बारिश में भीगता रहा और जगह जगह गधे को ढूंढता रहा, लेकिन वह कहीं नहीं मिला। धोबी की पत्नी बोली, जाकर गांव के पंडित जी से क्यों नहीं पूछते? वे बड़े ज्ञानी हैं, आगे पीछे सबके हाल की उन्हें खबर रहती है। पत्नी की बात धोबी को जच गई। अपना मोटा लठ उठाकर वह पंडित जी के घर में घर की तरफ चल पड़ा। उसने देखा कि पंडित जी घर में जमा बारिश का पानी उलीच उलीच कर फेंक रहे थे। धोबी ने बेसब्री से पूछा, महाराज मेरा गधा सुबह से नहीं मिल रहा है, जरा पोथी बाँच कर बताइए तो वह कहाँ है? सुबह से पानी उलीचते उलीचते पंडित जी भी थक गए थे। धोबी की बात सुनी तो झुंझला पड़े और बोले, मेरी पोथी में तेरे गधे का पता ठिकाना लिखा है क्या, जो आ गया पूछने? अरे जाकर ढूंढ उसे किसी गढ़ई पोखर में। और पंडित जी लगे फिर पानी उलीचने। धोबी वहाँ से चल दिया। चलते चलते वह एक तालाब के पास पहुँचा। तालाब के किनारे ऊंची ऊंची घास उग रही थी। धोबी घास में गधे को ढूंढने लगा। किस्मत का मारा बेचारा बाघ टिपटिपवा के डर से वहीं घास में छिपा बैठा था। धोबी को लगा कि बाघ ही उसका गधा है। उसने आओ देखा न ताओ और लगा बाघ पर मोटा लठ बरसाने। बेचारा बाघ इस अचानक हमले से एकदम घबरा गया। बाघ ने मन ही मन सोचा, लगता है यही टिपटिपवा है, आखिर इसने मुझे ढूंढ ही लिया। अब अपनी जान बचानी है तो यह जो कहे चुपचाप करते जाओ। आज तूने बहुत परेशान किया है, मार मार कर मैं तेरा कचूमर निकाल दूंगा। ऐसा कहकर धोबी ने बाघ का कान पकड़ा और उसे खींचता हुआ घर की तरफ चल दिया। बाघ बिना चूं चपड़ किए भीगी बिल्ली बना धोबी के पीछे पीछे चल दिया। घर पहुंचकर धोबी ने बाघ को खूंटे से बांध दिया और सो गया। सुबह जब गांव वालों ने धोबी के घर के बाहर खूंटे से एक बाघ को बंधे देखा तो उनकी आंखें खुली की खुली रह गई। तो बच्चों, अब ये कहानी खत्म हो चुका है। अब हम इसके प्रश्न उत्तर करेंगे। देखिए, कौन किससे परेशान। इस कहानी में लगता है सभी परेशान थे। बताओ कौन किससे परेशान था। तो आप जो है क्या लिखेंगे इसका उत्तर। देखिए, बुढ़िया, आप फर्स्ट में लिखेंगे बुढ़िया। बुढ़िया बुढ़िया जो थी वो किससे परेशान थी? झोपड़ी में टपकते हुए बारिश के पानी से। वो बारिश के पानी से परेशान थी। ठीक है, आप लिखेंगे बारिश के पानी से। उसके बाद देखिए शेर, शेर जो था वो किससे परेशान था? शेर जोरदार बारिश और टिपटिपवा से परेशान था। तो आप यहाँ पे लिखेंगे जोरदार बारिश, बारिश और टिपटिपवा। ठीक है, बारिश और टिपटिपवा, इस तरह से आप लिख लेंगे। उसके बाद धोबी किससे परेशान था, उसके बाद आप धोबी लिखेंगे। धोबी था किससे? गधे के गायब होने और ना मिलने से परेशान था। ठीक है, गधे के गायब होने और ना मिलने से परेशान था। इस तरह से आप लिख लेंगे। उसके बाद देखिए पंडित जी क्यों परेशान थे। पंडित जी का लिखेंगे आप कि घर में भरे वर्षा के पानी को उलीचते उलीचते थकने से परेशान हो गए थे। अब आप लिखेंगे, देखिए मतलब बताओ। नीचे कहानी में से कुछ वाक्य दिए गए हैं, इन्हें अपने शब्दों में लिखो। तो आप इसे अपने शब्दों में कैसे लिखेंगे? जैसे कि है टिपटिपवा कौन सी बला है, तो आप इसे क्या लिखेंगे? तो आप इसमें लिखेंगे कि कौन सी बला है टिपटिपवा। इसे अपने शब्दों में आप इस तरह से लिखेंगे। दूसरा है पत्नी की बात धोबी को जच गई, तो आप इसे कैसे लिखेंगे? धोबी को पत्नी की बात समझ आ गई। उसके बाद है बाघ बिना चू चपड़ किए भीगी बिल्ली बना धोबी के पीछे पीछे चल दिया। तो आप अब लिखेंगे इसमें कि धोबी के पीछे पीछे शेर बिना चू चपड़ किए भीगी बिल्ली बना चल दिया। उसके बाद है जरा पोथी बाँच कर बताइए वह कहाँ है। तो इसका लिखेंगे आप, वह कहाँ है जरा पोथी बाँच कर बताइए। देखिए उसके बाद आगे बढ़ते हैं। याद करो तो पोता दादी की पोता दादी की गोद में कहानी सुनने के लिए मचल रहा था। तुम किन किन चीज़ों के लिए मचलते हो? तो आप किस किस चीज़ के लिए मचलते हैं? तो आप क्या लिखेंगे? देखिए आप जिस चीज़ के लिए मचलते हैं आप वो लिख सकते हैं। तो लेकिन आप यहाँ पे आप उत्तर लिखेंगे कि मैं भी दादी से कहानी सुनने के लिए मचलता हूँ। मैं उनसे नए नए खिलौने लाकर देने के लिए, उनके साथ घर से बाहर जाने के लिए, उनकी गोद में चढ़ने के लिए और उनके साथ खेलने के लिए मचलता हूँ। उसके बाद देखिए ये वाला हो गया। अब है कौन है टिपटिपवा। हाँ बचवा, ना शेरवा के डर ना बघवा के डर, डर तर डर टिपटिपवा के डर। तुम्हारे घर की बोली में इस बात को कैसे कहेंगे?
तो आप इसे कैसे लिखेंगे? हाँ बेटा, मुझे ना शेर का डर है और ना ही बाघ का डर है, मुझे तो बस इस पानी की टपकने का डर है। तो ये जो टिपटिपवा है, इसे जो है टिपटिपवा नाम दिया गया है। जो वो पानी टपकता है ना, तो उसे हम टिपटिपवा कहते हैं। उसके बाद है कहानी में टिपटिपवा कौन था, तुम किस किस को टिपटिपवा कहोगे? तो आप क्या लिखेंगे? इस कहानी में टिपटिपवा झोपड़ी से टपकता हुआ वर्षा का पानी है। हम धोबी और उसके मोटे लट्ठे को टिपटिपवा कहेंगे। उसके बाद है देखिए बारिश। यह कहानी एक ऐसे दिन की है जब मूसलाधार बारिश हो रही थी और मूसलाधार बारिश की बजाय बूंदा बूंदी होती तो क्या होता? यदि उस रात बूंदा बांदी होती तो क्या होता? आप क्या लिखेंगे उत्तर? आप उत्तर लिखेंगे कि बुढ़िया की झोपड़ी में पानी नहीं टपकता, वो रात को दादी अपने पोते को कहानी सुनाती। शेर वर्षा से घबराकर जंगल से भाग झोपड़ी के पीछे नहीं छिपता और ना ही धोबी का गधा खोता और ना ही पंडित जी अपने घर के पानी उलीच उलीच कर थकते, ना ही धोबी अपने गधे को ढूंढते हुए शेर के पास पहुंचता और ना शेर को अपना गधा समझता। इस तरह कहानी ही नहीं बनती। तरह तरह की आवाज़ें। पानी के टपकने की टिप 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 आवाज़ आ रही थी। सोचो और लिखो, ये आवाज़ें कब सुनाई पड़ती है? आप ये वाला सुनिए, कब आवाज़ सुनते हैं आप? खड़ खड़ की आवाज़। ये आवाज़ कब सुनाई पड़ता है? देखिए, जब आप तेज़ सांस लेते हैं तो आप लिखेंगे तेज़ सांस लेने पर, तेज़ सांस लेने पर। उसके बाद है भिन्न भिन्न। भिन्न भिन्न की आवाज़ कब सुनाई पड़ती है? जब मक्खी के कान के पास मंडराने पर। मक्खी जब आप कान के पास जब भनभनाता है तो सुनाई पड़ती है। तो आप लिखेंगे मक्खी के कान के पास भनभनाने पर, भनभनाने पर। ठीक है, इस तरह से लिख लेंगे। उसके बाद देखिए चर चर की आवाज़ कब सुनाई पड़ती है? दरवाज़ा खोलने पर।
दरवाज़ा खोलने पर। उसके बाद भग भग की आवाज़ सुनाई पड़ती है कब? आग लगने पर। आप लिखेंगे इसमें आग लगने पर, ठीक है। उसके बाद ठक ठक की आवाज़, दरवाज़ा खटखटाने पर। ये जो ठक ठक है ये दरवाज़ा खटखटाने पर सुनाई पड़ती है। उसके बाद तड़ तड़ की आवाज़, वर्षा की बूंदों के टीन पर गिरने पर, जो टीन के जो ऊपर छत बनी होती है उस पर जब बारिश की बूंदें गिरती है तो तड़ तड़ की आवाज़ होती है। तो आप लिखेंगे टीन पर बूंदें गिरने पे, ठीक है। इस तरह से आप लिख देंगे। अब आगे बढ़ते हैं। देखिए खूंटा, धोबी ने बाघ को खूंटे से बांध दिया। सोचो और बताओ खूंटे से क्या-क्या बांधा जाता है। तो आप क्या लिखेंगे? आप इसमें लिखेंगे कि खूंटे से गाय, भैंस, बकरी, ऊँट, बैल, गधा, भैंसा, बछड़ा, हिरन, खच्चर को बांधा जाता है, ठीक है। उसके बाद देखिए एक से ज़्यादा आप इसमें इस तरह से आप लिख सकते हैं। देखिए खूंटे से जो बांधा जाता है गाय, गधा, इसके बाद घोड़ा, भैंस। चलिए इस तरह से आप लिख लेंगे। अब आगे देखिए एक से ज़्यादा, एक कहानी सभी कहानियाँ। अब आप इसमें क्या लिखेंगे? देखिए एक तितली तो क्या होगा? कई तितलियाँ। उसके बाद एक पत्ती, दस पत्तियाँ। एक तितली कई तितलियाँ लिखेंगे आप यहाँ। और एक पत्ती दस पत्तियाँ। उसके बाद होगा एक चूड़ी ढेरों चूड़ियाँ। उसके बाद एक खिड़की चार खिड़कियाँ। चलिए इस तरह से ये वाला जो चैप्टर है हमारा ये हो चुका है बच्चों। आपको कैसा लगा कहानी सुन के? आप अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम है तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। अगर अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, मेरे चैनल NCERT the mind को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिए ताकि मेरे हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो तब तक के लिए bye, take care, thanks to watch my video.